हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है Star delta starter में Phase failure protection wiring किस तरह की जाती है, आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं। जैसा कि हम जानते हैं किसी भी 3 phase motor को चलने के लिए 3 phase की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे कि आर, वाई एंड बी हम तीन फेज कनेक्ट करते हैं और इन तीन फेज में यदि कोई भी एक फेज फेल होता है तो हमारी जो motor है वो फेज फेलियर की कंडीशन में हीटअप होके जल जाती है। नॉर्मली Phase failure protection से बचने के लिए हम वहां पे Phase failure relay कनेक्ट करते हैं ताकि कोई भी एक फेज फेल हो तो उस कंडीशन में Phase failure relay हमारा स्टार्टर को स्टॉप कर दे। बट यदि हमारे पास Phase failure relay अवेलेबल नहीं है और फिर भी हमें Phase failure protection wiring करना है ताकि हमारी motor जैसे ही कोई फेज फेल हो तो उस कंडीशन में स्टार्ट ना हो, तो उस कंडीशन में Phase failure protection wiring किस तरह की जाएगी हम सीखने वाले हैं। इस connection में हम Phase failure relay को यूज नहीं करने वाले हैं, जस्ट Glass relay से किस तरह इस तरह की कंट्रोल वायरिंग की जाएगी हम सीख लेते हैं। चलिए इसके लिए हमें सबसे पहले Star delta starter की power wiring थोड़ी समझना होगी, उसके बाद किस तरह इसमें Phase failure protection wiring की जाएगी हम समझ लेंगे। यदि इस कंडीशन में कोई भी एक फेज फेल होता है तो हमारा स्टार्टर स्टार्ट ही नहीं होगा। चलिए वायरिंग किस तरह की जाएगी हम पहले समझ लेते हैं। तो चलिए हमें वायरिंग अच्छे से समझ में आ सके इसके लिए सबसे पहले हम Star delta starter में power wiring समझते हैं। उसके बाद क्योंकि power wiring से ही हमें इसमें कंट्रोल वायरिंग करना होगी इसलिए हम पहले समझ रहे हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए वैसे तो आर, ये आर वाई भी हमारे एमसीबी में है, ये मेन कॉन्टेक्टर है, ये मेन कॉन्टेक्टर में एनओ टर्मिनल है, ये डेल्टा कॉन्टेक्टर इसमें एनसी टर्मिनल है और ये स्टार कॉन्टेक्टर उसमें एनसी टर्मिनल है। क्योंकि हमें इसमें होल्डिंग इंटरलॉकिंग करना है इसलिए एनसी यूज होगा डेल्टा और स्टार में। चलिए ये इसकी कॉइल है, इस तरह से हमने कॉइल बनाई है। हमने सिंबल हमारी तरफ से लिए हैं ताकि आपको समझने में काफी आसानी हो सके। चलिए सबसे पहले जो हमारा आर फेज आएगा, नॉर्मली क्या होता है मेन कॉन्टेक्टर में जाता है। उसके बाद जो वाई फेज आता है यह भी हमें मेन कॉन्टेक्टर में यहाँ पे कनेक्ट करना होगा और इस तरह हम बी फेज को भी यहाँ पे मेन कॉन्टेक्टर में अभी कनेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद नॉर्मली क्या होता है, जो हमारे motor टर्मिनल में you one you to एक कॉइल होती है, वी वन वी टू एक कॉइल होती है और डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू एक कॉइल होती है और हर एक कॉइल में हमें 440 वोल्ट देना होता है। ये काफी बेसिक है, इसमें हम ज्यादा डिस्कस नहीं करने वाले हैं। चलिए ये you one में हमने आर कनेक्ट कर दिया है और वी वन में यहाँ पे हम वाई कनेक्ट कर देंगे एंड यहाँ पे डब्ल्यू वन में हम बी फेस कनेक्ट कर देंगे। ये जस्ट अभी सिंपल हमने मेन कॉन्टेक्टर की वायरिंग की है। अब यहाँ से हमें डेल्टा में क्या करना होता है, जो मेन के इनपुट आया है यहीं से मेन के इनपुट से हम यहाँ पे एक वायर कनेक्ट करते हैं आर का, यहाँ से हम यहीं से लूपिंग लेके वाई में कनेक्ट करते हैं और यहीं से हम लूपिंग लेके बी में कनेक्ट करते हैं। इसी फेज सीक्वेंस में, फेज सीक्वेंस हम चेंज नहीं होने देते हैं। चलिए यहाँ से अब हमारे आर वाई भी निकलते हैं। देखिए आर निकलता है, सबसे पहले हमें क्या करना है, हर एक वाइंडिंग को 440 देना है। देखिए 440 किस तरह मिलेगा वह भी हम समझेंगे। सबसे पहले आर फेज हमने यहाँ से लिया और देखिए सबसे पहले you one में हमें 440 देना है, तो you one में अभी आर आ रहा है। अब यहाँ पे you to में हम बी फेज कनेक्ट कर देंगे, यहाँ से ले जाके बी फेस कनेक्ट कर दिया। देखिए you one you to में 440 हो चुका है। अब आप देख सकते हैं वी वन में अभी वाई आ रहा है, तो वी टू में हम यहाँ से बी फेज ले जाकर कनेक्ट कर देंगे। वी वन वी टू में भी 440 हो गया। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं डब्ल्यू वन में अभी बी फेज आ रहा है, यहाँ पे हम ले जाके आर फेज कनेक्ट कर देंगे। तो डब्ल्यू वन में भी क्या होगा, डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू में भी 440 वोल्ट पहुंच चुका है। वैसे ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी हम अभी समझ रहे हैं तो आपके आपके power wiring के कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। यहाँ से हम क्या करते हैं, आर की एक लूपिंग लेते हैं और इसे यहाँ पे स्टार में कनेक्ट करते हैं, वाई की एक लूपिंग लेते हैं और इसे स्टार में कनेक्ट करते हैं, और यहाँ से बी में एक लूपिंग लेते हैं और इसे स्टार में कनेक्ट करते हैं और ऊपर तीनों टर्मिनल को शॉर्ट कर देते हैं। ये इसकी power wiring बनके कंप्लीट हो गई। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं था, फिर भी हमने समझ लिया क्योंकि इसी से हमारी कंट्रोल वायरिंग होने वाली है। चलिए कंट्रोल वायरिंग किस तरह होगी हम समझ लेते हैं। चूंकि हम यहाँ पे 3 phase यूज कर रहे हैं इसलिए यहाँ पर हम 3 Glass relay यूज करने वाले हैं, हर एक फेज के लिए एक रिले। सबसे पहले आप देख सकते हैं ये हमारे पास Glass relay है, ये Glass relay का बेस है। इस Glass relay में आप देख सकते हैं 2, 1, 7 और 8, ये 2 एंड 7 इसकी कॉइल होती है, 1 कॉमन होता है और जो 8 होता है वह एनसी होता है। वन, वन और 8 एनओ होते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये 8 क्या है, कॉमन है, 8 के साथ 6 क्या होता है, 8 के साथ 6 एनसी होता है और 5 एनओ होता है। इसके अलावा 1 के साथ 1 कॉमन होता है, 1 के साथ 4 एनओ होता है एंड 3 एनसी होता है। चलिए Glass relay है और ये इसका बेस है। चलिए अब हमें क्या करना है, हर एक फेज के लिए एक रिले को यूज करना है। ये हमने देखा था हमारी power wiring में आरवाईबी मेन कॉन्टेक्टर से जो निकले वो यूज करना, ध्यान रखिए जो मेन कॉन्टेक्टर से निकले हैं वही आरवाईबी हमें यूज करना है। चलिए सबसे पहले तो हमें Glass relay को ऑपरेट होने के लिए न्यूट्रल की वायरिंग करना होगी। तो हम Glass relay में सबसे पहले तो यहाँ पे न्यूट्रल की वायरिंग कर लेते हैं। 7 नंबर कॉइल है, यहाँ पे न्यूट्रल दे दिया, यहाँ से 7 नंबर है इसमें न्यूट्रल दे दिया, यहाँ से 7 नंबर है इसमें न्यूट्रल दे दिया। सबसे पहले हमने न्यूट्रल की वायरिंग कर ली है। अब हमारे पास जहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी हमारे मेन डेल्टा स्टार और टाइमर, ये टाइमर का एनसी और ये एनओ टर्मिनल है। सभी में हमें क्या करना है, न्यूट्रल की वायरिंग करना है। तो न्यूट्रल की वायरिंग पहले हम यहाँ पे मेन कॉन्टेक्टर में कर देते हैं, यहाँ से डेल्टा कॉन्टेक्टर में, यहाँ से स्टार कॉन्टेक्टर में और यहाँ से हमने टाइमर में कर दी है। तो ये हमारे न्यूट्रल की वायरिंग जस्ट अभी बनकर कंप्लीट हुई है। आप वीडियो को ध्यान से वॉच कीजिए, काफी सिंपल वायरिंग है। जस्ट आपको सिर्फ दो तरह की दो वायरिंग आपको याद रखना है। होल्डिंग हम किस तरह दे रहे हैं यही मेन कॉन्सेप्ट है। यदि आप होल्डिंग देना सीख गए तो आप इसकी वायरिंग काफी आसानी से कर सकेंगे। इसके लिए आपको phase failure relay connect नहीं करना होगा, जस्ट आप 3 Glass relay connect कर दीजिए और आपकी वायरिंग हो जाएगी। वैसे Dol starter पे हमने पहले ही वीडियो बनाया है, ये Dol starter में इस तरह की वायरिंग किस तरह की जाएगी तो आप सीख सकते हैं। उस पर काफी कमेंट्स आए थे कि सर Star delta starter किस तरह बनेगा, इसलिए हम यह वीडियो बना रहे हैं। सबसे पहले तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, जो हमारी एमसीबी है यहाँ से हम कंट्रोल एमसीबी कंट्रोल वायरिंग के लिए कोई भी एक फेज ले लेते हैं। आप कोई भी एक फेज ले, ले सकते हैं। यहाँ से हमने एक फेज लिया और नॉर्मली हम क्या करते हैं, सबसे पहले इसे ले जाकर हम यह ओवरलोड रिले का एनसी पॉइंट है, ओवरलोड रिले के एनसी में कनेक्ट करते हैं।
और यहाँ से ओवरलोड relay के एनसी से निकलने के बाद हमारा पुश बटन के एनसी में, यहाँ से पुश बटन के एनओ में। तो connection थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होने वाला है, आप ध्यान से वॉच कीजिए। फिर भी यदि कोई डाउट हो तो कमेंट्स में पूछिए और वीडियो को थोड़ा पॉज करके देखिए, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। अब जैसे ही हम इस एनओ पुश बटन को प्रेस करें तो हमारे मेन कॉन्टेक्टर ने ऑपरेट होना चाहिए। देखिए जैसे ही एनओ पुश बटन हमने प्रेस किया, हमारा मेन कॉन्टेक्टर ऑपरेट हुआ। बट ये मेन कॉन्टेक्टर कितनी देर के लिए ऑपरेट होगा? जितनी देर के लिए हम इसे प्रेस करेंगे। इसमें अभी हमने होल्डिंग कनेक्ट नहीं की है। तो सबसे पहले तो हम इसकी होल्डिंग समझ लेते हैं किस तरह इसमें होल्डिंग दी जाएगी, क्योंकि यहीं से सारा कॉन्सेप्ट है। होल्डिंग के लिए हम या तो एनसी का आउटपुट यूज कर सकते हैं या एनओ का इनपुट यूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से एक वायर अभी कनेक्ट किया होल्डिंग के लिए और तीनों relay के किसी भी एक कॉमन में आप दे दीजिए। यहाँ पे हमने एट नंबर कॉमन में दिया और एनओ पॉइंट हमें यूज करना है, सिक्स नंबर यहाँ से निकलेगा। देखिए जैसे ही relay हमारा ऑपरेट होगा तो कॉमन की सप्लाई एनओ से निकलेगी। जैसा हम जानते हैं relay ऑपरेट होगा तो एनओ एनसी बनेगा और relay ऑपरेट होने के बाद यहाँ से सप्लाई निकलेगी, ठीक है। तो हमें यहाँ पे कनेक्ट करना है। अभी हमने relay को ऑपरेट नहीं किया है, जस्ट कंट्रोल वायरिंग कर रहे हैं। और यहाँ से घुमा के हमें दूसरे कॉमन में देना है। इसके जैसे ही relay ऑपरेट होगा तो एनओ से सप्लाई निकलेगी और यहाँ से जो निकालना है और इसे हमें कॉमन में देना है एट में। जब ये relay ऑपरेट होगा तो इसकी सप्लाई एनओ से निकलेगी और यहाँ से ले जाकर हमें हमारे मेन कॉन्टेक्टर में होल्डिंग प्रोवाइड करना है। तो हमें क्या करना है, होल्डिंग को हमें क्या करना है, तीनों relay के कोई भी कॉमन और एनओ पॉइंट यूज करके होल्डिंग यहाँ पे कनेक्ट करना है। तो अभी हमने कुछ नहीं किया है, जस्ट एनओ से कॉन्टेक्टर को ऑपरेट किया है और होल्डिंग के लिए हमने तीनों relay के कॉमन और एनओ पॉइंट को यूज किया है। यहाँ से हम यहाँ पे एक लूपिंग कनेक्ट कर देते हैं। देखिए जब हमारे तीनों relay ये ऑपरेट हो गए तब सप्लाई यहाँ पर आएगी होल्डिंग की, और जैसे ही हमारा मेन कॉन्टेक्टर ऑपरेट होगा तो ये एनओ एनसी बन जाएगा और यहाँ से सप्लाई हमारे कॉन्टेक्टर परमानेंटली ऑपरेट हो जाएगा। यदि कोई भी हमारा फेस, अभी इसमें हम ऑपरेट किस तरह करेंगे ये हम समझेंगे। यदि कोई भी एक relay स्टॉप होता है, कोई भी एक relay यदि स्टॉप होगा तो ये एनओ से सप्लाई नहीं निकलेगी और हमारे स्टार्टर को होल्डिंग नहीं मिलेगी। इसलिए हमने तीनों relay के एनओ को यूज किया है। अब तीनों relay हमारे ऑपरेट कैसे हो गए ये समझ लेते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। तो जैसा कि यहाँ पे हमने देखा था आर वाई बी तीन फेज आ रहे हैं, तो हमें मेन कॉन्टेक्टर का जो आउटपुट है वहां से आर वाई बी के जो तीन फेज आ रहे हैं उससे से एक relay को आर के लिए ऑपरेट करना है, ये आर फेज के लिए relay होगा। जब हमारा आर फेज आएगा तो यह relay ऑपरेट होगा और होल्डिंग पास होगी। जब हमारा वाई फेज आएगा, जब हमारा कॉन्टेक्टर ऑपरेट होगा वाई फेज आएगा तो यह relay ऑपरेट होगा और यहां से सप्लाई निकलेगी। जब हमारा बी फेज आएगा जब हमारा बी फेस का relay ऑपरेट होगा तो यहाँ से इसके एनओ से सप्लाई निकलेगी, एनसी बनकर होल्डिंग मिलेगी। अब यदि कोई भी एक फेज सपोज यहाँ से आर फेस फेल हो गया, आर फेस फेल होने की कंडीशन में यह relay हमारा ऑपरेट नहीं होगा, relay ऑपरेट नहीं होगा तो यहाँ से सप्लाई पास नहीं होगी और यहाँ नहीं मिलेगी। जैसे ही कोई भी एक फेज फेल होता है तो हमारा relay ऑपरेट नहीं होगा और कॉमन की सप्लाई एनओ में नहीं जाएगी। यही मेन कॉन्सेप्ट है, बस हमें यही करना था। अब इस यहाँ इसके बाद हमें जिस तरह हम Star delta starter बनाते हैं उसी तरह Star delta starter की वायरिंग कंप्लीट कर लेना है। मेन कॉन्टेक्टर की कॉइल, जैसे ही मेन कॉन्टेक्टर में सप्लाई आएगी यहाँ से हमारे टाइमर के कॉइल में सप्लाई आ जाएगी, टाइमर की कॉइल से हम कॉमन में लूपिंग कर देंगे। और जैसे ही हम जानते हैं कि जैसे सपोज टाइमर में हमने टेन सेकंड सेट किया तो टेन सेकंड तक सप्लाई कहाँ से निकलेगी, एनसी से निकलेगी। जैसे ही टेन सेकंड कंप्लीट होगा तो एनसी की सप्लाई कट होकर एनओ से निकलेगी। और जब हमारा स्टार्टर को स्टार्ट करते हैं तो पहले हमारी motor काय में चलती है, स्टार में चलती है। तो हम क्या करते हैं कि एनसी से स्टार को ऑपरेट करते हैं और एनओ से डेल्टा को ऑपरेट करते हैं। तो एनसी से जैसे ही हमने मेन कॉन्टेक्टर ऑपरेट हुआ, टाइमर ऑपरेट हुआ, टाइमर की कॉइल में कॉमन में सप्लाई गई, तो 10 सेकंड सपोज हमने सेट किया, 10 सेकंड में सप्लाई हमारी एनसी से निकलेगी, यह जाएगी। और हमारे जो डेल्टा कॉन्टेक्टर है, डेल्टा के एनसी से होते हुए हमारे स्टार कॉन्टेक्टर को ऑपरेट करेगी। अब क्या होगा, 10 सेकंड तक हमारी जो सप्लाई होगी वह स्टार कॉन्टेक्टर को ऑपरेट करेगी और जैसे ही हमारी motor की 70% स्पीड आ जाएगी उसके बाद क्या होगी, ये एनसी की सप्लाई 10 सेकंड कंप्लीट होते ही ये एनसी की सप्लाई कट जाएगी और यहाँ एनओ से जाएगी सप्लाई और स्टार के एनसी से होते हुए इंटरलॉकिंग होते हुए हमारे डेल्टा कॉन्टेक्टर को ऑपरेट करेगी। तो Star delta starter की वायरिंग तो काफी सिंपल है, जस्ट हमें बस होल्डिंग का ध्यान रखना है, होल्डिंग कैसे देना है। तो होल्डिंग हमें तीनों relay से घुमा कर देना है और आर वाई बी से एक एक relay को ऑपरेट करना है। कोई भी एक फेस फेल होगा तो उस कंडीशन में हमारा relay ऑपरेट नहीं होगा, relay ऑपरेट नहीं होगा तो एनओ एनसी नहीं बनेगा और हमारी होल्डिंग सप्लाई पास नहीं होगी। सो इस तरह आप किसी भी Star delta starter में, चाहे ड्यूअल स्टार्टर, कोई भी स्टार्टर हो, उसमें होल्डिंग सप्लाई की वायरिंग आप इस तरह से कर दीजिए तो आपका कोई भी एक फेस फेल होता है तो आपके motor starter कभी भी स्टार्ट नहीं होगा। इसके लिए आपको कोई भी ये phase failure relay connect करने की जरूरत नहीं होगी। connection थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो गया तो आप वीडियो को थोड़ा पॉज करके देखिए, आपको सब कुछ समझ में आएगा। फिर भी यदि कोई डाउट रही है तो आप कमेंट्स बॉक्स में जरूर पूछिए, हम पूरी कोशिश करेंगे उसका जवाब दे सके। सो आज के लिए इतना ही। Thanks friend.